Hello my dear students, how are you? I hope you all are well. Now myself Mahima and we are going to discuss today's worksheet, worksheet number 4. आज हम class 8 की worksheet सॉल्व करने जा रहे हैं। ये English की worksheet है और ये 28 ऑफ September 2020 के लिए है। Worksheet को शुरू करने से पहले सभी बच्चे नेम ऑफ द स्टूडेंट्स में अपना नाम और name of the class teacher में अपने क्लास टीचर का नाम लिख लेंगे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं लेसन सुनामी पार्ट 1। सबसे पहले हम आज का टॉपिक को पढ़ेंगे, समझेंगे और उसके बाद question A B C D सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो मैं आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर्स बताऊंगी, पर सबसे पहले हम देख लेते हैं आज के क्वेश्चंस क्या हैं। Question number A, do you think tsunami can strike these places? Write yes और नो फॉर ईच पार्ट। आपको बोला गया है कि क्या सुनामी इन जगहों को हार्म पहुंचा सकता है, आपको हाँ या नहीं, यस या नो में आंसर करना है। तो ए पार्ट देखते हैं। ए है hilly area such as Shimla. Hilly areas जो जैसे कि शिमला, क्या सुनामी इसको स्ट्राइक कर सकता है? तो इसके बारे में अभी मैं आंसर बताऊंगी, पहले मैं आपको समझा देती हूँ। बी पार्ट देख लेते हैं। Plain areas such as Delhi, sea coast such as Mumbai and D is desert area such as Jodhpur. तो उन्होंने बोला है कि क्या इन जगहों को सुनामी नुकसान पहुंचा सकता है। तो सबसे पहले बात आ जाती है सुनामी है क्या। सबसे पहले हम सुनामी को समझेंगे। सुनामी क्या होती है पहले मैं वो आपको बता देती हूँ। सुनामी एक तरह की नेचुरल डिज़ास्टर होती है। नेचुरल डिज़ास्टर को हिंदी में आपदा कहते हैं, ठीक है, प्राकृतिक आपदा, और English में कहते हैं नेचुरल डिज़ास्टर। जैसे कि अचानक से बादल फट जाना, बाढ़ आना, सूखा पड़ना, ठीक है, भूस्खलन होना, यानी भूस्खलन का अर्थ होता है लैंडस्लाइड, यानी कि धरती पहाड़ों के पास की जो होती है खिसक जाती है, पहाड़ नीचे आ जाते हैं फिसल के। वैसे ही सुनामी भी होता है, एक नेचुरल डिज़ास्टर होता है। समुद्र के अंदर भूकंप आता है। अगर आपको आम भाषा में बताऊं मैं तो समुद्र के अंदर भूकंप आता है, जिसके कारण जो समुद्र का पानी होता है वो वेव्स बन के बहुत ऊपर जाता है और फिर अपने समुद्र के बाहर आ जाता है। यानी समुद्र के आसपास का जो एरिया होता है उसमें वो पानी इतना ऊपर जाके इतनी प्रेशर के साथ उस एरिया में पड़ता है कि वो पूरा एरिया बहकर समुद्र में चला जाता है। इसी को सुनामी कहा जाता है। अब अगर सुनामी आप समझ गए तो आंसर पहले क्वेश्चन का बड़े आसानी से आपको पता चल गया कि हिली एरियाज में तो समुद्र ही नहीं होते, ठीक है। और जो दिल्ली है, यानी कि जो दिल्ली है, दिल्ली में भी समुद्र नहीं है। जोधपुर राजस्थान में, वहाँ भी समुद्र नहीं है। समुद्र कहाँ है? मुंबई में। आंसर आप समझ गए। वैसे मैं अभी आपको रिटर्न में भी आंसर लिखवाऊंगी आगे। चलिए आगे बात करते हैं पार्ट बी की।
Let's read about another young girl. अब यहाँ पे हम एक लड़की के बारे में पढ़ने जा रहे हैं from Andaman Nicobar island who survive the disaster. एक बच्ची है जो छोटी सी बच्ची है, यंग मतलब होता है छोटी, वो छोटी सी बच्ची है, अंडमान निकोबार में रहती है। अंडमान निकोबार आइलैंड है। आइलैंड एक ऐसी जगह होती है जो चारों तरफ से पानी होता है और बीच में धरती होती है, उसे आइलैंड कहते हैं। तो अंडमान निकोबार भारत का एक आइलैंड है और वहाँ पर एक सुनामी इस तरीके से आती है कि एक छोटी सी बच्ची है वो बच जाती है और उसकी फैमिली नहीं बच पाती है। तो इसके बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं। चलिए पढ़ते हैं। Almas Javed was 10 year old. Almas Javed एक बच्ची है जो कि अभी सिर्फ 10 साल की है। She was a student of Carmel Convent in Port Blair. Port Blair जो है वो अंडमान निकोबार की राजधानी है। जैसे भारत की राजधानी दिल्ली है, जैसे राजस्थान की राजधानी जयपुर है, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, बिल्कुल ऐसे ही अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। तो she was a student of Carmel Convent in Port Blair. तो वो बच्ची जो है उसका नाम अलमस जावेद है। वो कहाँ रहती है? अंडमान निकोबार में रहती है, पोर्ट ब्लेयर में रहती है। अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में रहती है और वो स्टूडेंट है कौन से स्कूल की? कार्मेल कॉन्वेंट किसकी, ठीक है, कार्मेल कॉन्वेंट की स्टूडेंट है वो बच्ची। Where her father had a petrol pump, वहाँ पे उसके पापा का पेट्रोल पंप है जो उसके पापा चलाते हैं। Her mother's Rahila's home was in Nancowry island, और उसकी जो मम्मा है उनका नाम राहिला है, ठीक है, और इनका घर कहाँ पे है? नैनकोनी आइलैंड पे उसकी मम्मा का। And the family had gone there to celebrate Christmas, और इनकी जो फैमिली है वो कहाँ जा रही थी? क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए जा रही थी, ठीक है। When the tremors came early in the morning, अचानक से वेव्स आने लगी, जो समुद्र की वेव्स हैं सुबह सुबह वो आने लगी। द फैमिली वॉज स्लीपिंग, पूरा परिवार अभी सो रहा था। सुबह के 3-4 बजे पूरा परिवार क्या करता है? सोता है। अभी पूरा परिवार सो रहा था। Alma's father saw the sea, saw मतलब देखना, सी मतलब समुद्र, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। तो अलमस के जो फादर हैं वो उठ गए और उन्होंने देखा समुद्र को। वाटर रिसीड, उन्होंने देखा जो समुद्र का पानी है वो क्या है, बहुत तेजी से उनकी तरफ आ रहा है, उनकी पास आ रहा है, ठीक है। He understood that the water would come rushing back with great force, और उन्होंने क्या देखा, वो समझ गए कि ये जो पानी है वो बहुत ज़्यादा ताकत के साथ हमारी तरफ आगे आ रहा है।
He woke every everyone up. उन्होंने पूरे परिवार को जगाने की कोशिश की and try to rush them to a safer places, और सबको लेकर भागने की कोशिश की कि हम किसी सुरक्षित स्थान पर पहुँच जाएं। तो अलमस के फादर सुबह जल्दी उठ गए और उन्होंने समुद्र को देखा। समुद्र की तरफ से बहुत तेज से पानी आ रहा था, तो उन्होंने क्या किया, पूरे परिवार को सोते हुए देखा, सबको जगाने की कोशिश की और सबको लेकर भागने की कोशिश की कि सभी लोगों को सुरक्षित स्थान पे पहुंचाया जा सके। एज दे रन, जैसे ही वो भागे, her grandfather was hit on the head by something. जब वो भागने की कोशिश कर रहे थे तो अलमस के दादाजी के सर पर किसी चीज़ से चोट लग गई एंड फेल डाउन, और वो नीचे गिर गए। Her father rush to help him. उसके फादर, अलमस के जो फादर हैं वो बहुत तेज़ी से भागे अलमस के दादाजी को बचाने के लिए। They came the first giant wave the swept both of them away. और फिर तभी समुद्र की पानी की बहुत बड़ी लहरें आईं और उसके दादाजी और पापा दोनों को बहाकर ले गईं। Almas mother and aunt stood clinging on the leaves of a coconut tree. जो अलमस की मदर हैं और उसकी आंट यानी कि उसकी मासी या चाची जो भी हैं, stood clinging to the leaves of a coconut tree. वो कहाँ खड़े हुए थे? जो कोकोनट, जो पेड़ होता है कोकोनट का, उस पेड़ की जो पत्तियां होती हैं बड़ी बड़ी, उस पर। Calling out of her, a wave uprooted the tree and they too were washed away. अब क्या हुआ कि बहुत तेज़ी से समुद्र की लहरें आईं और लहरों के साथ जो पूरा पेड़ था नारियल का वो क्या हो गया, वो उखड़ गया और पानी के साथ बह गया, जिसमें उसकी आंटी और उसकी मम्मा भी बह गई, ठीक है, पानी के साथ। Almas saw a log of wood floating. Almas ने देखा कि एक बहुत बड़ा सा लकड़ी जो है वो बह रहा है। आपको पता है ना, लकड़ी ज़मीन में पानी के अंदर डूबती नहीं है, ऊपर तैरती रहती है। तो वो जो लक, लॉग मतलब होता है लकड़ी का मोटा सा जो फट्टा होता है उसको लॉग बोलते हैं, ठीक है। तो अलमस ने देखा कि पानी के ऊपर फ्लोटिंग मतलब होता है, फ्लोट मतलब होता है तैरना, और फ्लोटिंग मतलब तैर रहा था। तो अलमस ने देखा कि पानी के ऊपर एक बड़ा सा लकड़ी का फट्टा तैर रहा था। And she climbed on to it. जो अलमस था, अलमस थी वो क्या हो गई, उसी लकड़ी पे कूद गई, ठीक है, क्योंकि लकड़ी के ऊपर क्या होगा, आप सेफ रहोगे। पानी में कभी भी लकड़ी होगा तो वो डूबेगा नहीं है। तो आ, आपने देखा है ना, नाव भी लकड़ी की होती है, इसीलिए होती है क्योंकि लकड़ी पानी में डूबती नहीं है, तो इसलिए अलमस जो है वो उस लकड़ी पे कूद गई। Then she fainted. फेंट मतलब होता है बेहोश होना, वो बेहोश हो गई, वो लकड़ी पे तो गिर गई पर उसके बाद वो बेहोश हो गई। व्हेन she woke up, जब उसको होश आया, she was in a hospital in Kamrota. जब उसको होश आया तो उसने देखा वो कमरोटा के एक हॉस्पिटल में भर्ती थी। From there she was brought to Port Blair and the little girl does not want to talk about the incident with anyone. अब क्या हुआ कि from there she was brought to Port Blair, वहाँ से उसको पोर्ट ब्लेयर लाया गया। जो वो छोटी बच्ची थी, the little girl does not want to talk about the incident, वो छोटी बच्ची इस इंसिडेंट के बारे में, इंसिडेंट मीन्स घटना, इस घटना के बारे में किसी से भी बात नहीं करना चाहती थी। क्या कारण था? शी इज स्टिल, अब वो क्या था, अभी भी वो ट्रांसमिस्टेड है, यानी कि वो सदमे से बाहर नहीं आ पाई है। उसने अपने सामने अपने दादाजी, अपने पापा जी, अपनी मम्मा जी और अपनी आंट को बहते हुए देखा था, तो उसको बहुत भारी सदमा लगा था और अभी भी वो सदमे से बाहर नहीं आ पाई थी। तो ये एक छोटी सी स्टोरी थी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बी की बात करते हैं। Now sequence the events picture as they occur in the passage above, write the correct serial number in the boxes. आपको तीन पिक्चर दे रखी है और आपने बोला, आपको बोला गया है कि आपने जो स्टोरी पढ़ी है उसको समझा है, उसके अकॉर्डिंग आपको बताना है कि कौन सी घटना पहले घटी है और कौन सी बाद में। जो घटना पहले घटी है उसकी पिक्चर पे वन लिखना है, जो दूसरे नंबर पे घटी होगी उस पर टू और जो तीसरे नंबर पे है उसमें थ्री। तो आप पिक्चर देख के समझ गए होंगे जो पहली वाली पिक्चर है वो कौन सी घटना है, वो तीसरी घटना है, सॉरी वो दूसरा है, उस पर नंबर टू आएगा। जो सेकंड हॉस्पिटल वाली पिक्चर आप देख रहे हैं ये क्या है, ये कौन सी घटना है, तीन, सबसे लास्ट में पहले सुनामी आई तो सबसे लास्ट वाली जो पिक्चर है उस पर क्या आएगा, वन आएगा, क्योंकि सबसे पहले पानी की लहरें आपने देखा पूरा, अभी आपने देखा ना कॉलोनी पूरी अच्छी सी बनी हुई है, पानी की लहर ऊपर से आके गिर रही है, तो सबसे लास्ट वाली पिक्चर पे वन आएगा और जो सबसे पहले वाली पिक्चर है उस पर टू आएगा जब पानी आ गया और सारी चीज़ें बहने लगी, और सबसे सेंटर वाली जो बीच वाली पिक्चर है उस पर थ्री आएगा, सबसे लास्ट में वो बच्ची हॉस्पिटल पहुंच गई थी। क्वेश्चन नंबर सी की बात करते हैं। Answer the following question by selecting correct options. तो मैं पहले आपको क्वेश्चन समझा दूं, आंसर्स मैं आपको दूसरी स्लाइड पे दूंगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है, why did Almas father wake up his family. Almas के फादर सुबह सुबह अपने परिवार को क्यों जगा रहे थे? आंसर है टू सेलिब्रेट क्रिसमस, क्रिसमस मनाने के लिए, और दूसरा है to rush them to a safer places, सबको किसी सुरक्षित स्थान पे पहुंचाने के लिए। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। Almas did not want to talk about the incident with anyone because, Almas उस इंसिडेंट के बारे में, उस घटना के बारे में किसी से भी बात नहीं करना चाहती थी। क्यों? उसका कारण क्या था? शी वॉज अनवेल, क्योंकि वो अभी ठीक नहीं है। And she was shocked as she lost her family members, क्योंकि वो अभी शॉक्ड है क्योंकि उसने अपने परिवार को खोया है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की, इसके बाद हम शुरू करेंगे हमारे आंसर्स।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, Almas mother and aunt could not be saved from the tsunami because. Almas की मदर और उसकी आंट बिल्कुल भी बच नहीं पाई उस सुनामी से, उसका क्या कारण था? The tree had held on to got uprooted. वो जिस ट्री के ऊपर खड़े थे वो ट्री ही जड़ से उखड़ के पानी के साथ बह गया। और दूसरा है they held on a on to a log of wood and got drowned. वो उसकी मामा और आंट जो थी वो लकड़ी के एक मोटे से फट्टे पे खड़ी हुई थी और वो फट्टा जो था वो डूब गया। तो इनमें से कौन सी घटना है वो बतानी है। तो ठीक है, इसके आंसर से पहले हम क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। Question number D, given below are words and phrases from the passage that indicate movement of different kinds. आपको चार शब्द दे रखे हैं और आपको बोला गया है ये चारों शब्द इस पैसेज से दिया गया है जो हमें हमने अभी पढ़ा था। आपको बोला गया है तीन एक कॉलम्स बनाए गए हैं, आपको इन कॉलम्स में ये वर्ड्स लिखने हैं। Put them into the following three categories. हमें तीन कैटेगरी दी गई है, fast movement, slow movement, neither fast nor slow. ठीक है, तो इसका मतलब होता है फास्ट मूवमेंट जो घटना बहुत तेज़ी से घटती है उसे फास्ट मूवमेंट बोलते हैं। स्लो मूवमेंट जो चीज़ें धीरे धीरे होती हैं, और नाइदर स्लो नॉर फास्ट मतलब जो ना तो धीरे होती है ना तो तेज़ होती है। तो ये आज के क्वेश्चंस हैं, चलो इनके आंसर सॉल्व कर लेते हैं। तो आज का क्वेश्चन नंबर वन है, do you think tsunami can strike these places, write yes और no for each part. Question आपने देखा है, मैं यहाँ पे आंसर बता रही हूँ। ए पिक्चर उसमें नो आएगा, बी में भी नो आएगा, सी मुंबई में यस आएगा और डी में नो आएगा। ठीक है, मुंबई में सिर्फ यस आएगा, बाकी सब में नो आएगा, क्योंकि मुंबई सिर्फ समुद्र के पास है इसलिए वहाँ सुनामी आ सकती है, इसलिए मुंबई में यस आएगा। और जोधपुर राजस्थान में है, वहाँ समुद्र नहीं है, दिल्ली दिल्ली समुद्र से बहुत दूर है और शिमला भी समुद्र से बहुत दूर है, तो जो जगह समुद्र से दूर होती है वहाँ पर सुनामी नहीं आती है, तो इसलिए इसका सिर्फ सी ऑप्शन का यस होगा, बाकी थ्री में नो आएगा। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। Now sequence the events as they occur in the passage above, write correct serial number in the boxes. तो पिक्चर आपको दे रखा है आपकी worksheet में और उसमें सीरियल नंबर मैंने आपको worksheet में समझा दिया था, यहाँ दोबारा बताती हूँ। पहली वाली पिक्चर पे टू आएगा, सेकेंड वाली पिक्चर पे थ्री आएगा और सबसे लास्ट वाली पिक्चर पे वन आएगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। Answer the following questions by selecting the correct option. Why did Almas father wake up his family? तो इसका करेक्ट आंसर है to rush them to a safer place. Question number two, Almas did not want to talk about the incident with anyone because. Almas जो है वो उस, उस घटना के बारे में किसी से बात नहीं करना चाहती थी क्योंकि She was shocked, वो अभी शॉक्ड है and she was lost her family members, क्योंकि उसने परिवार को खोया है। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं। Almas mother and aunt could not be saved. Almas की मदर और आंट बच नहीं पाए फ्रॉम द सुनामी, सुनामी के कारण, क्योंकि the tree they had on to got uprooted, क्योंकि दिस, जिस पेड़ के ऊपर वो खड़े हुए थे वो पानी में बह गया। आज के लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Given below are words and phrase from the passage, passage that indicate movement of different kinds. तो fast movement, slow movement and neither slow nor fast. Fast movement होता है स्वेप्ट अवे और रस्ट, ठीक है। स्वेप्ट अवे मतलब होता है कोई चीज़ जैसे पानी के बहाव के साथ पानी की लहर आई बहुत तेज़ी से और अपने साथ उस चीज़ को बहा के ले गई, तो बहुत तेज़ी से होता है ना स्वेप्ट अवे। और रस्ट होता है बहुत तेज़ी से किसी चीज़ को मतलब रन आउट करना, ठीक है। और स्लो मूवमेंट होता है फ्लोटिंग। फ्लोटिंग मतलब जैसे पानी बहता है ना, तो फ्लोटिंग जो होता है वो धीरे धीरे पानी बहता रहता है, उसके ऊपर जो चीज़ें होती हैं वो तैरते तैरते धीरे धीरे आगे बढ़ जाती हैं। नाइदर स्लो नॉर फास्ट, तो यहाँ पे जो वर्ड है वो रिसीड है। रिसीड एक ऐसा वर्ड है जिसका मतलब होता है कि पीछे हटना। तो पीछे हटना इसका मतलब होता है वो धीरे धीरे भी हो सकता है और बहुत तेज़ी से भी हो सकता है, तो इसलिए हम इसको बहुत फास्ट और स्लो में नहीं रखेंगे। तो ये है हमारे आज के सभी आंसर्स। जल्दी से सभी बच्चों को चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि अगली वीडियो हम जैसे ही डालेंगे आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और जल्दी से आप वीडियो को देख सकेंगे। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों से भी शेयर कर दीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। और आप हमारे वीडियो को अगर पसंद करेंगे तो हम क्लास सेवन की भी डालेंगे और class 8 की और भी बाकी सब्जेक्ट्स की वीडियो भी डालेंगे। तो आज हमने पहली वीडियो देखकर ट्रायल किया है क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने हमसे कहा था class 8 के कि उनको हमारे चैनल की वीडियो एट्थ क्लास की चाहिए, इसलिए हमने वीडियो बनाई है। यदि आपको वीडियो पसंद आएगी तो हम आपके लिए एट्थ की सभी सब्जेक्ट्स की वीडियो भी बनाएंगे और हो सकता है हम सेवन्थ की भी बनाएं, ठीक है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करना है सभी बच्चों को और वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपको समझ में आए, बिल्कुल ठीक है। तो मैं हूँ महिमा और आपसे लेती हूँ विदा, फिर मिलूंगी अगली वीडियो में। तब तक सभी बच्चों को अपना ध्यान रहना है और पूरी तरीके से स्वस्थ रहना है। बाय बाय बच्चों, टेक केयर।